तो यार आज स्टार्ट करेंगे, एक चीज़ क्लियर कर दूं, आज मैं स्टार्ट कर रहा हूं एक्सरसाइज 1.2 एनसीईआरटी, इसका इंट्रो, और इसी इंट्रो में जो जो 1.2 के एग्जाम्पल्स हैं हम उनको भी कवर कर लेंगे, एक एक चीज़ पढ़ेंगे और उसके उस पर बेस्ड जो भी एग्जाम्पल्स होंगे उसको कवर कर लेंगे। बुक सब बंद कर दो बेटा, सब बंद कर दो, कुछ नहीं बुक में, केवल सामने देखो। एक चीज़ और क्लियर करा दूं, वैसे ये फंक्शन है, इसे maths की तरह के समझोगे तो बेटा हमेशा कंफ्यूज रहोगे। रियल लाइफ से कनेक्ट करिए कि भाई फंक्शन क्या है। इलेवेंथ क्लास में भी हमने पढ़ा था। तो फंक्शन की एक सिंपल सी एक डेफिनेशन, देसी डेफिनेशन क्या है, वो ये कहता है कि अगर आपके पास शादी के दो कार्ड आए, मान लीजिए फंक्शन क्या है, मैरिज फंक्शन है, और आपसे कहा कि भैया दोनों जगह टाइमिंग 8 PM की दावत है, दोनों जगह 8 PM, दारू वाली नहीं, 8 PM timing है ये 8 PM। अब एक बात आई, आप एक बार में एक ही तो फंक्शन अटेंड कर पाएंगे, अटेंड एक फंक्शन एक टाइम में एक ही फंक्शन अटेंड कर पाएंगे, इसीलिए इसको फंक्शन बोला जाता है। और फंक्शन की एक और डेफिनेशन होती है, देसी बताऊं तो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज होती रहती है फंक्शन की एक्टिविटीज। जैसे शादी किसी की हो रही है तो सबसे पहले दावत होती है, फिर उसके बाद जयमाला वगैरह का प्रोग्राम होता है, ठीक है, फिर सात फेरे होते हैं, फिर उसके फिर उसके बाद भीगी भीगी पलकें होती हैं। लेकिन कभी ऐसा नहीं होगा कि शादी जैसे टाइम दिया गया सबसे पहले भीगी पलकें पहले करा दी, मतलब विदाई नहीं। क्यों नहीं ऐसा होता है? क्योंकि फंक्शन क्या होता है, टाइम के अकॉर्डिंग चेंज होता है। फॉर अब प्लीज मुझे पता तुम लोग मजे लोगे, लेकिन मजे लो, ये चैप्टर है ही मजे से ही पढ़ोगे तो ही समझ आएगा। अदरवाइज मैंने देखा है बच्चों का माइंड सेट है कि यार ये चैप्टर जो थ्योरी वाला है इसे मैं बिल्कुल यहाँ से हटाऊंगा, एलिमिनेट करूंगा, थ्योरी नहीं है, बहुत प्रैक्टिकली समझते हैं। और एक और भी आपने फंक्शन सुना होगा कि सपोज आपके पास स्मार्टफोन है और आप उस पर किसी आइकन पे, पे भैया टच कर रहे हैं और वो ओपन होके नहीं आ रहा है, तो हम बोलते हैं my smartphone is not functioning properly. बोलते हैं ना कि हमारा स्मार्टफोन फंक्शन प्रॉपर नहीं कर रहा है। इसका मीनिंग क्या है कि आपने इनपुट तो दिया और आउटपुट नहीं आया, तो वो फंक्शन नहीं होता है। अब जितने एग्जाम्पल मैंने दिए इसको मैथ से कैसे कनेक्ट करेंगे, पढ़ते आए कि ये मान लीजिए फंक्शन है, ये टाइम के अकॉर्डिंग चेंज होगा, मतलब यहाँ जो जो इनपुट देंगे आउटपुट चेंज होगा। ऐसा तो नहीं है कि आप जो भी इनपुट देंगे आउटपुट सेम आएगा, बिल्कुल नहीं। वन देंगे तो आउटपुट और कुछ आएगा, टू देंगे तो और कुछ आएगा, माइनस वन देंगे तो वन आएगा, लेकिन इनपुट चेंज हो रहा है तो ये भी चेंज हो रहा है, यस और नो। अच्छा, अभी मैंने कहा कि मैंने स्मार्टफोन पे भैया टच किया और कुछ आया नहीं, तो हम कहेंगे कि ये फंक्शन प्रॉपर नहीं कर रहा है। इसको maths में कैसे देखेंगे, f x equals to one upon x है, मैंने कहा भैया एक्स की जगह जीरो पुट करो, तो क्या ये फंक्शन है? वन अपॉन जीरो तो कुछ होता ही नहीं है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे भैया वन अपॉन एक्स एक फंक्शन नहीं है। कब?
अब फंक्शन है, x की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, अब ये फंक्शन है। बात समझ में आ रही ना? तो ये सब उसी से हम लोग रिलेट करेंगे। अब धीरे धीरे maths पे आता हूँ। तो भैया फंक्शन की केवल दो कंडीशन होती हैं, उसको याद रख लो। इसको मैपिंग भी कहते हैं, फंक्शन को हम लोग मैपिंग भी कहते हैं, ठीक है। क्या होता है, ये कहते हैं कि एवरी, देखो लिखूंगा तो टाइम ही लगेगा, every elements of set A, मतलब जो भी पहले must be connected. Set A के जितने भी एलिमेंट हैं वो कनेक्ट होने चाहिए, एक भी खाली नहीं होना चाहिए। क्लियर है? दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन क्या है कि जितने भी सेट ए के कनेक्टेड एलिमेंट हैं उनकी यूनिक इमेज होनी चाहिए, उनकी एक ही इमेज होनी चाहिए, उनकी दो इमेज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये दो केवल और केवल कंडीशंस हैं। इलेवेंथ क्लास में भैया पढ़ा था, मैं थ्योरी पे कम जाऊंगा, प्रैक्टिकली समझाऊंगा। देखो जरा, ये सेट ए है यार और ये सेट बी है हमारा, ठीक है। मान लो इसके अंदर एलिमेंट्स है वन टू थ्री फोर फाइव, इधर मैंने A B C D E F G, इस तरीके से मैंने ये ले लिया। क्या कह रहे हैं कि सेट ए के सारे एलिमेंट कनेक्ट होने चाहिए, तो किसी ना किसी, चलो मैं इसे कनेक्ट कर दिया, कर दी मैंने कनेक्ट, ये ये फंक्शन है। दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होने, क्या सेट ए के सारे एलिमेंट कनेक्ट हैं और हर किसी, हर एक एलिमेंट किसी एक से ही कनेक्ट है, तो ये हमारा क्या फंक्शन है। बी के खाली है, डजेंट मैटर, बी के खाली हो सकते हैं, बी की फंक्शन में बी की बात करी ही नहीं है। बात समझ में आ रही है? जैसे क्या होता है कि अगर आपके यहाँ शादी का फंक्शन है तो आपका एम क्या होता है कि आप जो शादी का कार्ड है वो हर किसी को दें, यस और नो। और हो सकता है वो लोग नहीं आए, ये नहीं आए फंक्शन में, वो उनकी हेडक है। ऐसा तो नहीं होता आपने हर किसी को भैया कार्ड दिया तो हर कोई आएगा, जबकि रियल लाइफ में ऐसा होता है उससे ज़्यादा ही आ जाता है, क्योंकि वो, लेकिन मैं एक, एक समझा रहा हूँ, ये पक्की बात नहीं है। आपकी ड्यूटी क्या है, हर किसी को शादी का कार्ड देना। तो भैया हर किसी को हम शादी का कार्ड हमने दिया फंक्शन में, लेकिन वो जरूरी नहीं है ना कि वो सब आए, किसी को कुछ अर्जेंट वर्क हो गया, कुछ भी हो गया, तो ये फंक्शन है मेरे भाई, यस और नो, पक्की बात है। हाँ ये भी फंक्शन है, वन टू थ्री और ये ए, ये भी फंक्शन है। क्यों? ये केवल एक से ही कनेक्ट है, ये केवल एक से कनेक्ट है, ये इससे कनेक्ट है, ये इससे, ये फंक्शन है। अब ये मत सोना सर ये तीन से, अरे भैया ये तो केवल एक से ही कनेक्ट है, हाँ ये फंक्शन नहीं है, ये फंक्शन नहीं है। एक बंदा एक बार में तीन दिन शादी अटेम्प्ट कर, भैया कैसे कैसे कर पाएगा यार, कैसे भी नहीं कर सकता ना वो, क्लियर है। तो ये फंक्शन नहीं है, ये हमारा फंक्शन है। और सुनो ये फंक्शन है क्योंकि इधर सेट ए के सारे एलिमेंट कनेक्ट हैं और हर को, कोई एक से ही कनेक्ट है, ठीक है। अगर ये किसी दूसरे से कनेक्ट हो जाता तो ये फंक्शन नहीं होता। बात समझ आ रही है, क्लियर है ना। ये मैंने आपको सेकंड चैप्टर में भी बताया था, इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन में भी ये बात बताई थी। अच्छा जी, ये टू कनेक्ट है ए से, तो इस लाइन को पता है कैसे लिखेंगे, A is image ऑफ टू, इसको इमेज बोलते हैं। टू की इमेज क्या है? ए। भैया थ्री की इमेज क्या है? सी, पक्की। और अब उल्टा पढ़ो, two is a pre image of A, ठीक है, ये पढ़ने वाली बात है। अच्छा जी, एक बात सुनो, जो अब नंबर वाली बात है, यानी धीरे धीरे हम लोग जा रहे हैं आ, मतलब रिटर्न वर्क पे। मैंने टू को किससे कनेक्ट किया है? ए से। तो पता यार इसे maths में कैसे लिखते हैं? इसे maths में ऐसे लिखते हैं मेरे भाई, इस तरीके से। क्लियर है? ये इनपुट दिया, टू पुट किया मैंने, तो क्या आ रही है इमेज? ए। तो इसको ये मैथमेटिकली है, इसको आप प्रैक्टिकली कैसे लिखेंगे? ऐसे, टू ये, ए ये, ये कनेक्ट हो गया। यस और नो, यस और नो। ये चीज धीरे धीरे अब हम लोग बढ़ रहे हैं कि फंक्शन को maths में लिखते कैसे हैं। क्लियर है ना? तो एफ टू ये हमारा ए हो गया। क्लियर है? अगर कहीं पे ये लिखा हुआ है f x equals to two, तो समझ जाना कि ये हमेशा डोमेन होता है, ये हमेशा कोडोमेन होता है। तो ये एक्स किससे कनेक्ट इधर? टू से। यस और नो, समझ आ रही है बात? एक्स जो है वो क्या है? हमारा डोमेन है। क्या होता है वो हमारा? अच्छा ये चीज और बता दें, डोमेन, रेंज और कोडोमेन क्या होता है। इस एग्जाम्पल को लेते, इस एग्जाम्पल के मैं बता देता हूं। और डोमेन, कोडोमेन, रेंज जो रिलेशन के होते हैं वही फंक्शन के होते हैं, चेंज नहीं होते। क्लियर है? तो यार अगर मैं आपसे कहूं डोमेन, मैं इस फंक्शन की बात करता हूं, डोमेन क्या होते हैं? सेट ए के, सेट ए के कनेक्टेड एलिमेंट्स क्या होते हैं? डोमेन। तो क्या हो जाएगा? One two three four five, yes और नो। रेंज क्या होती है? रेंज होती है सेट बी के कनेक्टेड एलिमेंट, सेट बी के कनेक्टेड एलिमेंट। तो क्या होगा? A B C D E. Clear है? और कोडोमेन क्या होता है? कोडोमेन क्या होता है? सेट बी पूरा क्या होता है? कोडोमेन होता है। मतलब सेट बी के जितने भी एलिमेंट है सबको लिख दो तो वो क्या होता है हमारे पास? कोडोमेन। तो यार एक बात ना बताओ, क्या जो रेंज होती है क्या वो सबसेट नहीं होगी कोडोमेन की? क्लियर है? इसे बच्चे लोग रटते हैं, क्यों रट रहे हो समझो ना। रेंज वो होती है जो कनेक्टेड होते हैं और कोडोमेन होती है वो सारे एलिमेंट। तो पक्की बात है रेंज के सारे एलिमेंट कोडोमेन में होंगे, तो range is a subset of codomain. किसी किसी बुक में सबसेट का साइन ये है, तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। एनसीईआरटी में क्लास इलेवन में सबसेट का साइन केवल ये होता है, टेंशन नहीं नहीं लेना क्योंकि आरडी शर्मा में इस तरीके से है, यूपी बोर्ड में भी इसी तरीके से था। नीचे वाले बात समझ आ रही है? कोडोमेन रेंज का चक्कर समझ आ गया क्या होते हैं, सबसेट का चक्कर समझ आ गया कि रेंज इसके क्या होता है। आई बात समझ में? फंक्शन समझ जाओगे ना, अगर मैं कोई डायग्राम बना के दूं तो समझ जाएंगे ना। अच्छा फंक्शन देखो, रिलेशन भी होता है सेट ए के सेट बी के एलिमेंट से, फंक्शन भी होता है सेट ए के सेट बी में क्या फंक्शन है। तो इसको इंडिकेट कैसे करते हैं? दो तरीके होते हैं। एफ एक फंक्शन है जो कि सेट ए के सेट बी से इस तरीके से लिख देते हैं, बात समझ आ रही है? या फिर ऐसे लिख देते हैं, ये बी है, ये ऐसे इस तरीके से लिख देते हैं। कैसे भी रिप्रेजेंट करने का तरीका भाई, कैसे भी रिप्रेजेंट कर दो। मतलब एफ इंडिकेट कर रहा है फंक्शन को, ए टू बी मतलब ए के ये डोमेन हो गया और ये कोडोमेन हो गया या रेंज हो गया। बात समझ आ रही है? ये हमारा डोमेन हो गया, ये हमारा रेंज हो गया। क्लियर है? क्या क्या हम लोगों ने पढ़ लिया? फंक्शन का रियल लाइफ क्या होता है, कैसे इसका नाम पड़ा, ये सारी बातें पढ़ ली, कोडोमेन, रेंज, ये सब हमने पढ़ लिया, कैसे इस, हाँ ये याद रखना। अभी देखो कहने को ये बड़ी सिंपल चीज है, कहने को ये चीज, अभी जब क्वेश्चंस करेंगे तब इसका यूज होगा, तो इसी दिमाग में बैठा लो कि अगर कुछ भी चीज हमने यहाँ पुट की है तो वो डोमेन होता है और जो आंसर आ रहा है वो हमारा क्या होता है, रेंज होता है। बात समझ आ रही है? अब पढ़ेंगे टाइप ऑफ फंक्शन एक एक करके, और सुनो टाइप ऑफ फंक्शन पे और एनसीईआरटी के 1.2 के जो भी एग्जांपल इसी के साथ कवर करते चलेंगे। क्लियर है? लिखो इसको जरा। चलिए यार अब देखेंगे types of function, one one function, many one function, onto function और one one onto function. इस पे 4 नंबर एक क्वेश्चन आएगा। ये भैया एक फंक्शन गिवन होगा, कहेंगे प्रूव कर दो कि ये one one onto function दोनों ही है। ठीक है, अब इनके नाम हैं। one one function को नाम दिया गया है, क्या क्या नाम दिया गया, बोला गया injective function, injective function, injective function बोलो या one one function बोलो, या फिर एक और नाम है इंजेक्शन। अब देखो इसको रियल लाइफ से कैसे जोड़ेंगे और, और बड़ा मजा आएगा याद रखने का तरीका। सुनना बात को, अगर एक बार बेटा तुम्हारे इंजेक्शन डॉक्टर ने ठूंस दिया, लगा दिया, मान लो, आपने देखा होगा, आपने देखा होगा कि जैसे वो इंजेक्शन आपके लगाया उन्होंने, वो उसको फिर डस्टबिन में डाल देते हैं। यस और नो? ये आज से 20-30 साल पहले होता था कि एक इंजेक्शन जाने कितनों के लग रहा है, सुई टेढ़ी हो जाती थी, फिर वो सीधी करते थे और, और गर्म पानी में डाल देते थे उसको। अरे होता था, आप, आप अपने पेरेंट्स से पूछना, आप अपने, मुझे बहुत अच्छे से याद है हमारे यहाँ वैद्य जी थे तो इंजेक्शन लगाते थे, ठीक है, किसी की चमड़ी टाइट होती थी तो वो टेढ़े पड़ जाते थे, ले फिर वो उनको सीधा कर देते थे और गर्म पानी में डाल देते, बस ये एहसान करते थे कि देखो भैया हमने गर्म पानी में डाल दिया है। तो तब तक, तब के लिए ये फंक्शन बेकार था। अगर मैं आ, आज की बात करूं, एक बार अगर किसी का इंजेक्शन लग जाता है वो दोबारा लगता है नहीं लगता ना, बस ये ध्यान रखना। अब वो one one function क्यों है, अगर एक एलिमेंट किसी एक से कनेक्ट हो गया फिर वो किसी दूसरे से कनेक्ट नहीं हो सकता। बहुत वफादार आदमी है, धोखेबाज नहीं बिल्कुल भी। एक बार अगर प्रॉमिस कर दिया आपसे तोड़ेगा नहीं, पक्की बात है। तो ये हमारा याद रखने का तरीका, भले ही आपको को हंसी याद लेकिन बढ़िया है, इस बहाने याद रहेगा, इसीलिए याद रहेगा। चलिए many one समझ गए होंगे जो नॉट injective फंक्शन होगा। अच्छा एक बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर इंजेक्टिव फंक्शन होता है या इंजेक्शन फंक्शन होता है ना, ये एडजेक्टिव और एडवर्ब का खेल है। केवल इंजेक्शन बोलो या फिर इंजेक्टिव फंक्शन बोलो या onto function बोलो, एक ही बात है। इंजेक्शन के बाद फंक्शन वर्ड मत यूज कर देना, क्लियर है। many one function जैसा नाम से ही पता लग रहा है, ये पहले वाले जो बैजी थे ये many one function को फॉलो करते, एक ही इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं, ठीक है, क्लियर है, पक्की बात है। चलिए अब आता है onto function, इसका एक और नाम है surjective function.
इसको क्या बोलते हैं? Surjective फंक्शन बोलो या सरजेक्शन बोलो, सरजेक्शन। अच्छा, वन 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 भी है, ऑन टू भी है, मतलब दोनों चीजें हैं, दोनों दोनों चीजों का मतलब बाई, तो bijective फंक्शन या फिर इसका पूरा ना बाइजेक्शन। क्लियर है? बाइजेक्शन। हंस लो बेटा। हाँ, बाइजेक्शन, बाई मीन्स क्या था? टू, मतलब एक ऐसा फंक्शन जो वन वन भी है और ऑन टू दोनों ही है। क्लियर है? हाँ, क्या क्या बोलो?
अब बता रहे ऑन
अभी तो मैंने कुछ बताया नहीं तुमको, ये तो मैं केवल इनके जो नामकरण है उस पर आया हूं। क्लियर है? अच्छा, एक चीज और बता दूं, अगर यार कोई भी एक सेट है हमारे पास ए, इसमें कुछ एलिमेंट्स हैं और मैं आपसे कह रहा हूं मान लीजिए इसके अंदर पी एलिमेंट्स, अब पी कुछ भी हो सकता है, वन टू थ्री फोर फाइव कुछ भी हो सकता है, नेचुरल नंबर, ठीक है। एक हमारे पास है सेट बी, इसके अंदर कुछ एलिमेंट्स हैं, मान लीजिए वो क्यू हैं, ठीक है। तो एक नंबर में आ सकता है क्वेश्चन कि भैया टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस क्या हो सकते हैं, तो two raise to the power P Q. Total number of functions क्या हो सकते हैं? देखो फंक्शन के लिए क्या होता है, आपको बताना पड़ेगा कि फंक्शन ए से बी में है या बी से ए में है। अगर फंक्शन ए से बी में है तो बी मतलब क्यू की पावर पी। अगर इस तरीके से बी टू ए तो एंड में बी आ रहा है तो पी की पावर, ये एक नंबर के लिए याद रखो, इतने टोटल नंबर ऑफ फंक्शन बन सकते हैं, इतने टोटल नंबर ऑफ रिलेशन बन सकते हैं। अब आप कहेंगे सर ये है क्या, नंबर वाली बात खत्म कि एक सर एक बार बता भी तो ये क्या है टू की पावर पी, तो बहुत सिंपल से एक एग्जांपल लेंगे, वन और टू और बी ले लेते हैं थ्री मान लीजिए, ठीक है। तो by the definition total number of function कितने बने, सॉरी रिलेशन कितने बने, टू पी क्यू, इसमें एलिमेंट्स कितने हैं, इसमें कितने हैं वन, तो टू इंटू वन टू कितने बनेंगे रिलेशन। अब देखो फोर कैसे बनेंगे, इसमें देखो रिलेशन कैसे बनेंगे, क्या फोर कैसे आ गया,
नहीं टू कैसे आया?
टू कैसा है, ये ये फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला क्यों होता है टू, हाँ ये अच्छा,
ऊपर ऊपर टू पावर में।
ये कैसे आया, इसके अंदर कितने वो हैं एलिमेंट्स टू, इसके अंदर कितने हैं वन, इनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स का क्या होता है मल्टीप्लाई, पी क्यू क्या है number of elements, N A का मतलब क्या होता है कार्डिनल नंबर। अब देखो फोर रिलेशन बनेंगे टोटल, कैसे, देखो वन का थ्री के साथ रिलेशन हो सकता है, बात समझ में आ रही है, और भैया टू का थ्री के साथ हो सकता है, क्लियर है बात समझ टोटल। अब आप कहेंगे सर और क्या क्या हो सकते हैं, और देखो वन का वन से भी हो सकता है, इनके इससे भी, तो टोटल नंबर ऑफ रिलेशन की अगर हम बात करें, टोटल नंबर ऑफ रिलेशन कितने बन सकते हैं, तो वो चार बनेंगे, ठीक है। खैर आपसे तो वो यही पूछेंगे,
थ्री का थ्री
लेकिन रिलेशन के अग-, बहुत बढ़िया, देखो इन्होंने कहा कि सर थ्री का आ गया ना, क्योंकि रिलेशन क्या होता है मेरे भाई, ए क्रॉस बी का सबसेट होता है।
नहीं, आगे आ गया सर।
सर अगर ए से बी में पूछा गया तो पहले इसी के तो एलिमेंट्स आएंगे, यस और नो। चलो चार बना ही देता हूं, कंजूसी क्यों करूं मैं, खत्म मामला, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ रिलेशन ही होते हैं, क्योंकि रिलेशन जो होता है ए क्रॉस बी का सबसेट होता है। क्लास इलेवन भी अच्छे से पढ़ा था, तो ये बता दिए, ये तो केवल आपको प्रैक्टिकली समझा दिया। और ये फॉर्मूला में टू क्यों आया, पता है क्यों आया? क्योंकि रिलेशन के लिए दो लोग तो चाहिए मेरे भाई, यस और नो, इसलिए टू आया के लिए। ये सारी छोटी छोटी बातें, इसको लिख लो। अब मैं जाता हूं one one function पे या इंजेक्शन पे, इंजेक्शन लगे बेटा, इसे लिखो जल्दी, हटाना तो तेरा हो गया वीडियो, बस जल्दी हटा, जल्दी सामने देख। चलिए अच्छा, अब one one function या injective फंक्शन या इंजेक्शन क्या होता है देखते हैं जरा इसको, है। देखो ये क्या बोलते हैं, देखो अब आपको चेक करने को बोलेंगे कि चेक करो कि ये जो फंक्शन है वो, तो सबसे पहली बात जो भी गिवन होगा वो फंक्शन तो होना ही चाहिए। सबसे पहली बात वन वन की केवल एक कंडीशन है कि जो सेट ए का जो एलिमेंट है वो केवल एक से कनेक्ट हो, एक से कनेक्ट हो। अब आप कहेंगे इसमें और फंक्शन की डेफिनेशन में अंतर क्या, अंतर केवल ये है कि अगर ये इससे कनेक्ट हो गया अब कोई दूसरा एलिमेंट उससे कनेक्ट नहीं हो सकता। जैसे, जैसे वन वन का एक एग्जांपल देता हूं, इस तरीके से आप समझो पहले one two three four A B C D E F, ये इससे कनेक्ट हो गया, ठीक है सर, ये इससे कनेक्ट हो गया, ये इससे कनेक्ट हो गया। पहले तो ये बताओ क्या ये फंक्शन है? हाँ जी बिल्कुल फंक्शन है, बिल्कुल फंक्शन है। क्यों? सेट ए के सारे एलिमेंट क्या है, कनेक्ट है, और हर कोई बंदा एक से ही कनेक्ट है, यस और नो। लेकिन ये फंक्शन है बट ये वन वन नहीं है। क्यों? ये जो ए है दो लोगों को डेट कर रहा है एक ही टाइम पे, यस और नो। बात समझ आ रही है? मतलब ये इसके पास भी है, ये इसके पास भी है, लेकिन वन वन वाला क्या था, ऑनेस्ट पर्सन था, तो ये हमारा वन वन नहीं है। बात समझ में आ रही है? समझो समझो समझो, दो लोगों को एक ही इंजेक्शन लग रहा है, गलत बात है। तो ये क्या है, हमारा फंक्शन तो है, वन वन नहीं है। अब ये हमारा वन वन हो गया, यस और नो, क्लियर है? मतलब अगर वन है, ए से कनेक्ट हो गया तो अब कोई भी ए से कनेक्ट नहीं हो सकता, ये वन। और भैया इसका नाम क्या है, वन वन। वन वन का मीनिंग ही यही होता है, एक से एक, यस और नो। तो ये हमारा क्या हो गया, one one function हो गया।
दूसरी साइड की खाली रहने
मैंने क्या बोला, दूसरी साइड की तो हमें बात ही नहीं करनी है, दूसरी साइड को फिर वही बात, कार्ड बांट दी भैया, वो नहीं आ रहे, उनकी गलती है ना, हमारा जो काम था वो हमने कर दिया पूरा, यस और नो, क्लियर है? तो ये हमारा वन। लेकिन सुनो मेरे भाई, अरे मेरे भाई सुन लो यार, अगर किसी ने ये कह दिया कि देखो जरा कि ए के अंदर ये है वन टू थ्री फोर, एक क्वेश्चन ही बना रहा हूं मैं छोटा सा समझाने के लिए, और एक सेट है B one two three four five six seven, ठीक है सर। आपको ये चेक करना है F X equals to X plus one, ये एक फंक्शन है, फंक्शन इस फॉर्म में नहीं मिलेगा, ये तो मैं समझा रहा हूं आपको, इसको तो मैपिंग कहते हैं।
क्वेश्चन मिलेगा ऐसे और कहेंगे चेक करो कि जो ये फंक्शन है ये वन वन है या फिर नहीं, ये क्वेश्चन आ गया। तो आप कैसे करेंगे, एक सेट ए ये बनाया, एक सेट बी ये बनाया, यस और नो। यहां लिखा वन टू थ्री फोर, इधर लिखा one two three four five six seven. X की जगह जो वैल्यू पुट करते हैं वो डोमेन होती है, और डोमेन होते हैं सेट ए के, मतलब जो पहले आता है। क्लियर है? चलिए अच्छा, तो ये हमारा फंक्शन एब्सेंट। अब चलो x की जगह हम क्या पुट करेंगे जो a में है, तो चलो मैंने वन पुट किया तो आंसर क्या आएगा टू, तो वन किससे कनेक्ट हो गया टू से। फिर x की जगह रखा टू, तो क्या आएगा थ्री थ्री। क्या ये वन वन है? हाँ जी भैया वन वन है। तो ये फंक्शन हमारा क्या है, वन वन है। बट यार समस्या एक आ रही है, क्या पता है क्या आ रही है, यहां तो चलो ए सेट था, ये डिफाइन थे, इसके एलिमेंट क्या थे, डिफाइन थे। अगर वो ये कह दें कि ए जो है ना, ए जो है ये सेट ऑफ रियल नंबर्स है, और सेट, और जो बी है ये सेट ऑफ रियल नंबर्स है मान लो। अब कब तक वैल्यू पुट करोगे, क्योंकि मेरे भाई रियल नंबर तो इनफाइनाइट होते हैं। आपने चलो ये चार इनफाइनाइट ही तो होते हैं, रियल नंबर कब, कब तक बोलोगे यार, ठीक है, इनफाइनाइट चलेंगे वो तो, तो कब तक चेक करोगे ऐसे करके, तो it will take a lot of time. तो एक जनरल सॉल्यूशन भी होता है कि कैसे मैथमेटिकली, ये तो हमने बना दिया पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है फंक्शन को चेक करने का। अब एग्जाम में लिख कर कैसे आएंगे, बाई चांस सपोज यहाँ पे रियल नंबर होता तो ये कहाँ तक जाता, पता नहीं भैया, कब तक ऐसे मिलाते रहते। बात समझ आ रही है? तब यही फंक्शन है, मान लो, मान लो यही फंक्शन है। अब केवल इतना कर दिया गया है कि ए में भी रियल नंबर आएंगे और बी में भी रियल नंबर आएंगे। भाई भाई हाथ दो जरा। तो या ऐसे नहीं लिख के या ऐसे ना लिख के एग्जाम में ऐसे भी आ सकता है, पता है कैसे, एफ रिलेशन ये, और यहां ये, ये बता देंगे कि, या फिर ऐसे बता देंगे आर टू आर, मतलब ये इसका डोमेन हो गया। कैसे भी आपको बता सकते हैं, मतलब सेट ए में रियल नंबर है, सेट बी में भी क्या है, रियल नंबर। अब चेक करो ऐसे, तो भैया अब ग्राफ बनाना तो बेकार है क्योंकि रियल नंबर तो पता नहीं कब तक मिलाओगे। तो अब इसके लिए जनरल सॉल्यूशन है, जनरल तरीके से चेक करते हैं। वो कैसे चेक करेंगे तो देखिए, पहले मैं, मैं आपको बता देता हूं और फिर उसके बाद बताऊंगा ऐसा क्यों हुआ। चलिए, तो क्या कहते हैं, अब ये क्वेश्चन आएगा मान लो टू मार्क्स में, तो ये कहते हैं कि आपने कोई भी दो number x one and x two ले लिया आपने अपनी तरफ से, कोई से भी दो नंबर, और ये हमारे जो बिलोंग करते हैं किसमें बिलोंग करते हैं, डोमेन में। किसमें बिलोंग करते हैं, ये डोमेन में मैं बिलोंग करते हैं। In such that, in such that लिख लेना, या फिर इन सच अ मैनर, इस तरीके से है कि f x one equals to f x two, इतना लेट किया है। अभी मैं बताऊंगा क्योंकि मैं खुद नहीं चाहता कि मैं ये सारी बातें आपको रटाऊं, लेकिन अभी नंबर वाली बात, फिर जब इसको सॉल्व करूंगा फिर नॉलेज वाली बात बताऊंगा। इतनी लाइन आपको याद रखनी वन वन के लिए। चलिए अब एक एक करके रखते हैं। तो एफ एक्स तो ये है, तो एफ एक्स वन क्या होगा, एक्स वन प्लस वन, यस और नो? एफ एक्स ये है तो एफ एक्स टू क्या होगा, x two plus one. Clear है, एक्स वन वन बराबर एक्स टू आ गया। तो डेफिनेशन ये कहती है कि आपने कोई भी दो नंबर लेट किए डोमेन से और लेट कर लिया ये बराबर है और सॉल्व किया, और जिनको लेट किया था अगर वो बराबर आ जाएं, अगर वो बराबर आ जाएं तो हम लिखेंगे function is one one. Yes और no? Function is one one. Number वाली बात खत्म। फिर से बताता हूं, लेकिन मैं ये बताऊंगा कि ये क्यों ऐसा किया। फिर से एक बार रिकॉल करा दूं, कोई भी दो नंबर हमने लिए हैं, लेकिन याद रखना वो दोनों किसमें होंगे, डोमेन में। क्यों मैंने बोला याद रखना कि ऑन टू जब प्रूफ करेंगे तो वो होंगे को डोमेन के, इसीलिए याद रखना। फिर ये हमने लेट, इतना पार्ट हमने लेट किया, इतना पार्ट कहां तक, ये पार्ट, फिर इसको सॉल्व किया। ये बहुत छोटा क्वेश्चन था मेरे भाई, बहुत छोटा था, वरना क्वेश्चन थोड़े लेंदी भी होते हैं। सॉल्व किया और जिन दो नंबर को लेट किया था अगर वो बराबर आ जाएं तो हम कहेंगे फंक्शन हमारा क्या है, वन वन है। यस और नो? पक्की बात समझ आ रही? अब सर आपने ये कहां से लिखा, अब चलिए उसको देखते हैं। चलिए ये क्या बोला इन्होंने, कह रहे हैं एक्स वन एक्स टू कोई भी दो नंबर ले लिए मैंने, चलो भैया डोमेन में, क्लियर है। अब देखिए ये क्या है, मैंने अभी बताया था इससे पहले, ये एफ एक्स वन क्या है, एक्स वन वाले की इमेज, यस और नो। ए, अगर एक्स वन है एलिमेंट है, एफ एक्स वन क्या है, एक्स वन वाले की इमेज, और एक्स टू क्या है, एक्स टू वाले की इमेज, और दोनों की इमेज क्या है, बराबर है। सपोज मैंने कहा, सपोज मैंने कहा वो सी है मान लो, अकॉर्डिंग टू दिस डेफिनेशन ये इससे कनेक्ट है, ये इससे कनेक्ट है, यस और नो। तो क्या ये वन वन है? नहीं है। ये वन वन कब होगा, जब एक्स वन और एक्स टू बराबर हो जाएंगे, ये एक्स टू के ऊपर ही ये आ जाएगा, तभी तो वन वन होगा मेरे भाई। बात समझ आ रही है, नहीं आई बात समझ में? हमने क्या किए, एक्स वन एक्स टू दो लिए और हमने कहा कि इन दोनों की इमेज बराबर है, तो भैया इन दोनों की इमेज चलो सी है तो इसको सी से मिला दिया, लेकिन क्या ये वन वन है? नहीं है, क्योंकि ये एक एलिमेंट दो से कनेक्ट हो गया। तो ये फिर हमने सॉल्व किया और बाद में हमने कहा यार एक्स वन एक्स टू तो बराबर ही है, तो इसको हटा दो फिर, तो क्या ये वन वन नहीं हो गया? बात समझ आई ना आपको? नंबर वाली बात है तो इतना कर दो, लेकिन आप जानना चाहते हो कि सर ये क्यों किया, तो ये ऐसे किया। अब हम वन वन का कोई सा भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, क्लियर है? हमने वन वन पढ़ लिया, बात समझ आ रही है। अब देखो many one कुछ नहीं है, many one कुछ नहीं है, many one का कोई चक्कर ही नहीं है। many one देखो, many one में क्वेश्चन आते भी नहीं है, और many one का कोई एनसीईआरटी या किसी बुक में प्रूफ भी नहीं। क्यों नहीं है? आपसे कहा कि मान लो भैया चेक करो कि ये फंक्शन many one है, तो आप ये चेक कर दो, अगर ये फंक्शन वन वन है तो many one नहीं होगा, और वन वन नहीं है तो पक्की बात है many one होगा। अगर कोई भी फंक्शन वन वन नहीं है तो पक्की बात है यार वो many one होगा। तो इसीलिए अगर कहते हैं प्रूफ करो ये फंक्शन many one है, तो many one प्रूफ मत करो, आप दिखा दो वन वन नहीं है, तो जब वन वन नहीं है तो क्या होगा, वो many one होगा। और एक many one का एग्जाम्पल देते हैं, एक many one का f x equal to x square या f x equal to modulus x, ये हमारे many one के एग्जाम्पल हैं। पूछो कैसे भैया, ऐसे वन टू, यहाँ पे एक माइनस वन भी ले लेते हैं, माइनस टू भी ले लेते हैं, यहाँ पे वन टू थ्री। चलिए वन पुट करो यहाँ पे तो वन का स्क्वायर, माइनस वन पुट करो तो भी वन, यस और नो, दो से कनेक्ट नहीं हो गए, तो ये फंक्शन कभी भी वन वन तो हो ही नहीं सकता। तो जब वन वन नहीं है तो क्या होगा, मैं और many one का बात भी समझो ना, एक इंजेक्शन दो दो लोगों के लग रहा है, समझो ना बात को, एक तो उनका दर्द समझो तुम। अब, अब मॉडुलस वाला कैसे है, प्लस वन रखोगे तो भी प्लस वन से जाएगा, माइनस वन रखोगे तो भी प्लस वन से जाएगा। मेरे भाई यस और नो, क्या मैं समझा पा रहा हूं सही से? इमेज बन रही है, नहीं बनी इमेज, क्या नहीं बनी बताओ, एक मिनट हंस क्या रहा हूं, हाँ
ये तो एक साइड में कौन सी ले रहे हैं?
है,
साइड कौन सी ले रहे हैं, इधर से या इधर?
जो पुट करते हैं वो हमेशा इस तरफ वाली होती है, डोमेन होती है। आप इस फंक्शन में हम लोग वन पुट कर सकते हैं, वन पुट किया तो आंसर क्या आएगा, वन का स्क्वायर वन, तो वन को वन से कनेक्ट किया, माइनस वन लिया और माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा वन, तो वो भी इसी से तो कनेक्ट होगा, दो एलिमेंट एक से कनेक्ट हो गए, many one नहीं हो गया, यस और नो। तो जब many one है तो इसका मतलब वन वन नहीं है, यस और नो, पक्की बात है। अब मैं क्या करता हूं, एनसीईआरटी के, अ, exercise- 1.2 के वन वन और many one के एग्जाम्पल करा देता हूं आज, क्लियर है। चलिए हटाओ बेटा ये सब। चलो तो यार देखते हैं एनसीईआरटी में जितने भी एग्जाम्पल हर किसी में ऑन टू ऑन टू पूछा गया है, तो ऑन टू देखते हैं जरा क्या होता है। पहले इसका एक और नाम है Surjective फंक्शन या सर्जेक्शन, एक ही बात होती है। चलिए ये क्या कहता है, ये क्या कहता है, ये एक ऐसा फंक्शन है, सुनो ध्यान से जरा, ये कहता है कि भैया अगर शादी का कार्ड हमने दिया भाई साहब और अगर नहीं आए ना तुम तो बताएं तुम्हें, मतलब शादी कार्ड हमने हर किसी को दिया है तो हर किसी को आना है, धमकी है हमारी, उखाड़ लो जो भी उखाड़ना, तुम्हें आना पड़ेगा। मतलब अगर मैं शादी कार्ड दिया है तो तुम्हें आना पड़ेगा। क्लियर है, बात समझ आ रही है? जैसे, जैसे one two three four five six A B C D E, सुनो ध्यान से जरा, ये सबसे पहले ये चेक करो क्या ये फंक्शन है। जब पहले ये ऑन टू भूल जाओ, फंक्शन है, सेट ए के सारे एलिमेंट कनेक्ट है और हर किसी की एक इमेज है। अब ये मत सुना कि सर इन दोनों की एक है, भैया वो छोड़ो, फंक्शन है, हाँ माना कि ये वन वन नहीं है, फंक्शन तो है, पक्की बात ये फंक्शन है। क्या इधर कोई एलिमेंट खाली है? तो ये ऑन टू हो गया, ये क्या हो गया, ऑन टू हो गया ये हमारा। अच्छा इधर तो खाली हो ही नहीं सकते थे, इधर खाली हो गया तो फंक्शन ही नहीं है, और इधर भी खाली नहीं है तो वो क्या है, वो ऑन टू है। बात समझ आ रही है या फिर नहीं? पक्की बात है। तो फिर ये क्या है, वेरी गुड। तो ये फंक्शन Into फंक्शन है, मतलब अगर सेट बी के सारे एलिमेंट कनेक्ट तो ऑन टू है, और सेट बी का एक भी एलिमेंट खाली है, एक या एक से ज्यादा जितने भी, तो वो Into फंक्शन होता है। क्लियर है? तो Into तो है ही नहीं, खैर वो तो नाम के लिए समझा दिया था मैंने। अब सुनो, अगर ये onto function है हमारा, ठीक है सर, तो क्या मैं ये बोल सकता हूं भैया जो रेंज है वो बराबर होगी कोडोमेन के? यस और नो। जब फंक्शन क्या है तो वो इसको बहुत से बच्चे रटते हैं कि अगर Into है तो वो रटेंगे कि यार जो रेंज है वो क्या है, सबसेट है कोडोमेन। रट क्यों रहे हो? Into में हमको पता है एक्स्ट्रा रहेगा, ठीक है। तो अगर onto function है तो रेंज जो है, रेंज क्या होती है, सेट बी के सारे कनेक्टेड एलिमेंट। कोडोमेन क्या होता है, सेट बी के सारे एलिमेंट, तो बराबर ही तो होंगे वो, पक्की बात है। तो हाँ बोल मुझसे, हैं many one भी है?
many one भी तो होता है, many one भी।
अरे many one भी है, मैं कब मना कर रहा हूं, many one भी है ये, कोई लड़ाई वाली बात थोड़ी ना, many one भी है ये।
भैया
ऐसे तो देखो, चलो ये देखो, चलो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये वन वन भी है, ऑन टू भी है, इसीलिए तो इसको बोलेंगे bijective. जो फंक्शन वन वन भी होता है और ऑन टू भी होता है तो उसको बोलते हैं one one onto function या bijective फंक्शन या बाइजेक्शन। चमका तो ऐसा नहीं है कि ऑन टू है तो वो many one नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है भैया। ऑन टू है तो मैं many one है तो हमें उससे मतलब नहीं है। हाँ आप कुछ बोल रहे थे।
मैं ये कह रहा था इधर A B C D E है, इसमें सिर्फ ए है, ए है इधर एक साइड इधर ए, इधर सिक्स के सिक्स एलिमेंट ए से जुड़े हैं तभी है।
हम्म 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 क्या बिल्कुल क्यों नहीं होगा? देखो ये चलो ठीक है, कोई दिक्कत, आपने क्वेश्चन पूछा, आपका हक है, लेकिन आप कंसेप्ट भट maths मुझे सिंपल क्यों लगती है, इसीलिए लगती है। maths का कंसेप्ट सुनो, इधर का एक भी एलिमेंट खाली ना हो तो हम क्यों दिमाग में दूसरा क्वेश्चन आए कि एक से ही सब कनेक्ट है या हम उस पर नहीं आएंगे। इधर एक भी एलिमेंट खाली है, ऑन टू है, बात खत्म, बात खत्म, इधर से हमें मतलब ही गया। लेकिन ऑन टू चेक करने से पहले ये भी चेक करो कि भैया वो फंक्शन होना चाहिए। अब आपने ये देखा, आपने ये देखा ए बी वन टू थ्री, आपने देखा अरे सर सेट बी के तो सारे एलिमेंट कनेक्ट है, तो क्या ये ऑन टू हो गया? यार ये फंक्शन ही नहीं है, ये फंक्शन ही नहीं है तो ऑन टू कैसे हो गया? क्योंकि ऑन टू है क्या, फंक्शन का ही एक टाइप है। तो भैया सबसे पहले फंक्शन तो होना चाहिए था, यस और नो, क्लियर है। लेकिन ऐसा तो हमने पिक्टोरियल समझ लिया, समझो ना बात को, ऐसा तो हमने पिक्टोरियल समझ लिया, अब क्वेश्चन आएगा तो रिटर्न में कैसे समझेंगे उसको, वही तो लॉजिक हमारा। हटाओ जल्दी जल्दी से इसको, बात समझ आ रही ना। ये एक मैंने ऑन टू पे एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। देखो वीडियो ज्यादा लेंदी ना हो इसलिए इसमें IntroPart हो गया, एग्जाम्पल के लिए दूसरा बनाना पड़ेगा, बहुत लेंदी हो जाएगा। चलिए अच्छा देखते हैं। अब अगर अब हमसे बोला गया ये भैया प्रूव करो कि ये फंक्शन के ऑन टू है, चलो अगर हम पिक्टोरियल करने बैठे तो देखो तिवारी, पिक्टोरियल का मतलब डोमेन में क्या है, रियल नंबर है, कोडोमेन में क्या है, रियल नंबर है। रियल नंबर कितने होते हैं,
इमेजिनरी को छोड़ के सर।
बस इमेजिनरी को छोड़ दो, बाकी सारे नंबर क्या हैं, तो इधर माइनस वन भी होगा, टू भी होगा, थ्री भी होगा, माइनस वन पॉइंट वन भी होगा, माइनस कई सारे होंगे। अब इस तरफ भी ऐसे नंबर होंगे, माइनस वन, जीरो, कुछ भी मतलब। तो कब तक मिलाओगे, कब तक चेक करोगे ये ऑन टू है कि नहीं है? क्योंकि रियल नंबर तो आपके पास टाइम ही टाइम, माना आपके पास टाइम ही टाइम, करते रहो करते रहो, कब तक करोगे मेरे भाई? अब इसे कैसे करते हैं, मैथमेटिकली कैसे करेंगे? तो देखो, लेट y कोई भी एक एलिमेंट है, ये बिलोंग करता है कोडोमेन में। कोडोमेन बोले तो इस वाले आर में, हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए, किस तरीके से, किस तरीके से, in such that f x equals to y, इतने आपको लिख के आना पड़े। जैसे उसमें क्या हमने किया था वन वन में कि x one x two belong करते थे, in such that f x one equals to f x two. इसमें क्या किया, वाई एक एलिमेंट है, ये किसमें बिलोंग करेगा, कोडोमेन में। वन वन में किसमें था, डोमेन में। याद रखना ये चीज। क्यों आपको, आप क्वेश्चन करो क्यों भैया ऑन टू में तो हमें इससे मतलब है, इससे तो मतलब ही नहीं है हमको, क्योंकि इधर तो सारे कनेक्ट हो गई, क्योंकि ये तो फंक्शन है, हमें तो मतलब तो इससे यार। ये चीज समझते भी चलो कि हम y हमने लिया कोडोमेन में, उसमें लिया था डोमेन में, क्यों सर, समझो ना। चलिए ठीक है, अब एफ एक्स की वैल्यू क्या है, टू एक्स। अब x की वैल्यू यहां से निकालो y के टर्म में, कितना आया, यस और नो, पक्की बात है ना। चलिए एफ एक्स, अब ये वाली वैल्यू हम दोबारा उसमें रख देंगे, तो एफ एक्स हमारे पास कितना था, टू एक्स था, बात समझ आ रही ना, तो रखो एक्स की जगह।
वाई बाई टू वाई आ जाएगा।
तो अगर आपने सॉल्व किया, y को लेट किया था और एंड में y ही आ जाए, तो भैया हम क्या बोलेंगे, हमारा जो फंक्शन है वो क्या है, onto function है। क्लियर है बा? लेकिन ये मैंने बहुत रफली समझाया, यहाँ पे एक दो मैथमेटिकली लाइन लिखनी पड़ती हैं कि x बिलोंग कर रहा है सारे रियल नंबर, वो भी समझाऊंगा, थोड़ा बहुत इसमें भी हिंट दे देते हैं। चलिए अच्छा, ये कंडीशन हमारी आ गई। अब हम यहाँ पे y की जगह क्या क्या वैल्यू पुट कर सकते हैं, केवल रियल नंबर ही पुट कर सकते हैं। और रियल नंबर पुट करोगे आप यहाँ पे तो x की वैल्यू भी रियल ही आएगी ना। क्या x की वैल्यू इमेजिनरी आ सकती है? तो हम यहाँ पे लिखेंगे for all y belongs to real number then x also belongs to real number. अब आप कहेंगे सर आप क्यों बता रहे हो, क्यों बहुत से क्वेश्चन ऐसे हैं कि जहां पर कि y की वैल्यू पुट करने पर x इमेजिनरी भी आ जाएगा। करेंगे आगे क्वेश्चन। अगर ऐसा होता, सपोज ऐसा होता, तो क्या टू अपॉन वाई, क्या y की सारी वैल्यू के लिए x रियल है? नहीं होता। आपने y जीरो पुट कर दिया, फिर x क्या आएगा? बात समझ आ रही है फिर नहीं?
नॉट डिफाइन।
नॉट डिफाइन आएगा ना, तो नॉट डिफाइन तो इस उसका वो onto function नहीं होगा। तो आप यहाँ पे y की जगह रियल वैल्यू पुट कर सकते, कुछ भी कर दो और टू से डिवाइड करो, आएगा तो रियल ही नंबर। तो ये मैंने रफली समझाया, IntroPart हमारा पूरा खत्म हो गया। अब मैं एग्जाम्पल जब कराऊंगा exercise- 1.2 तब एक एक चीज बताऊंगा उसमें, क्लियर है? तो अभी के लिए इतना ही।
Bijective क्या था जिसमें सारे?
हाँ, बाइजेक्शन और बता दें, बाइजेक्शन आए तो आपको पहले वन वन दिखा दो और ऑन टू दिखा दो। जो वन वन है ऑन टू दोनों है तो वो हमारा क्या है, बाइजेक्शन। चमका, गुड।